बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम रेडियो एक्टिव डेटिंग या रेडियोमेट्रिक डेटिंग भी जिसको हम कहते हैं <clears throat> वो स्टार्ट करेंगे। So absolute dating of rocks and radioactive dating, absolute dating of rocks and radiometric dating ये भी हम कह सकते हैं। तो इससे पहले हमने जो ओल्ड मेथड्स पढ़े थे, rate of salinity of sea water, rate of sedimentation, so those old methods they had flaws और वो नल एंड वॉइड हो गए। और लेटर जो मॉडर्न मेथड यूज़ किया गया उसको हम एब्सोल्यूट डेटिंग मेथड कहते हैं। और ये एब्सोल्यूट डेटिंग मेथड जो है ये जब radioactivity डिस्कवर हो गई ये फिनोमेना, उसके बाद जो है ये टेक्निक डेवलप की गई। तो इसको हम डिटेल में आगे देखेंगे। So this absolute dating using this technique of radiometric dating, it is used to date the materials, okay, materials of earth, that means it is used to date the rocks and minerals. Minerals और रॉक्स जो हैं उनकी डेटिंग हम जो इन रेडियोमेट्रिक टेक्निक से करते हैं। और, और इसी रेडियोमेट्रिक टेक्निक से ही फिर जो है एब्सोल्यूट एज जो अर्थ की है वो डिटरमाइन की गई। तो <clears throat> जैसे पहले हमने ओल्ड मेथड्स पढ़े थे उसमें 570 120 मिलियन ईयर्स, लेकिन those were not those findings were not accurate. So with the help of this radiometric dating technique, the age of the earth was, absolute age of the earth was then calculated about 4500 million and million years. It is 457 something. तो इसको अप्रॉक्सीमेटली कहीं पर जो जब हम बिलियन ईयर्स में इसको कन्वर्ट करेंगे तो 4.5 बिलियन एनम होगा। Okay, 4500 million years equal to 4.5 billion years. कई बुक्स में जो फॉरेन ऑथर हैं वहाँ पर 4600 भी आप देखोगे लिटरेचर में, so that is equal to 4.6 billion years. Okay, one and the same thing वो जब राउंड फिगर करते हैं कैलकुलेट करके तो five five seven four five seven eight something, तो उसको जब हम आ, जब जो भी डिजिट फाइव से डेसिमल के बाद जो भी डिजिट फाइव से ज़्यादा होगा, ग्रेटर होगा, तो जब हम राउंडिंग करते हैं जो एक डिजिट हम ओमिट करते हैं तो नेक्स्ट डिजिट जो है वो इंक्रीज़ होता है, उसको हम एक डिजिट ऐड करते हैं या एक नंबर ऐड करते हैं। So it रफली it comes 4.6 billion years. ये 4.6 बिलियन ईयर भी कहीं पर आप देखोगे फॉरेन बुक्स में और मोस्टली इंडियन बुक्स में या बहुत सारे बुक्स में जो है 4.5 ही लिया जाता है। तो।
Let suppose this 4.5 हम लेते हैं जो कि मोस्टली मेंशन किया जाता है। तो this 4.5 billion years this is this is the age of the earth. So ये जो एज अर्थ की है एब्सोल्यूट डेटिंग मेथड से जो <coughs> कैलकुलेट करके फिर जो रिज़ल्ट आया है, सो it is about, अगर हम इसको इंडियन या अरब अरबिक न्यूमेरल्स में कन्वर्ट करेंगे तो ये 4500 मिलियन ईयर्स जो है वो बनते हैं चार अरब और पचास करोड़ साल। चार अरब पचास करोड़ साल पहले जो अर्थ जो है बनी है, वजूद में आई है। तो ये this was possible with the help of this radiometric dating, जिसको हम एब्सोल्यूट डेटिंग भी कहते हैं। So how this method is, how this technique is used, okay, various radiometric techniques are used, उसके प्रिंसिपल क्या है, मेथड ऑफ टेक्निक क्या है, उसको लेटर ऑन हम देखेंगे। वो डिस्कस करने से पहले ज़रूरी है कि हमें ये पता होना चाहिए कि radioactivity ये फिनोमिनन है क्या, और जो radioactivity जब डिस्कवर हुई तो ये किस तरह फिर ये टेक्निक डेवलप हुआ। थोड़ा सा मैं ओवरव्यू आपको हिस्टोरिकल background यहाँ पे देना चाहूँगा। सो radioactivity की हम डेफिनेशन अगर हम देखेंगे, so radioactivity it is actually spontaneous. Spontaneous means all of sudden or natural, okay, breakdown, automatic भी जिसको हम कह सकते हैं, breakdown or decay of certain nucleus, uh, okay, of certain elements, uh, breakdown of uh, nucleus of certain elements, okay, which are not stable, which are unstable. Okay, during this nuclear decay or disintegration, they are transformed. These elements are transformed into new substance, into new stable elements, जिनको हम स्टेबल आइसोटोप भी कहते हैं। जब ये डिसइंटीग्रेट होते हैं, न्यूक्लियर डिसइंटीग्रेशन जब होती है तो ये एक कांस्टेंट रेट पे होती है। इस पे जो है फिज़िकल, केमिकल और बाकी इन्वायरमेंटल चेंजेस जो होते हैं, प्रेशर चेंज, टेम्परेचर चेंज और केमिकल चेंज या इन्वायरमेंट चेंज, इस पे असर नहीं अंदा, असर अंदाज नहीं होते हैं। सो जब ये radioactivity या जब डिसइंटीग्रेशन होती है एक अनस्टेबल न्यूक्लियस की, तो वह न्यूक्लियर डिसइंटीग्रेशन के दौरान जो है रेडिएशंस, ये देखा गया कि रेडिएशंस भी इमिट होते हैं या रेडिएट होते हैं, जो चार्जड पार्टिकल्स इमिट होते हैं। Okay, so this common forms of radioactivity के they either take in the form of alpha particles, that means emission of alpha particle, emission of beta particle, or sometimes capture of electron by nucleus also takes place. Okay, nucleus से या तो एमिशन होती है अल्फा पार्टिकल्स की या बीटा पार्टिकल्स की, या कैप्चर होता है न्यूक्लियस।
में इलेक्ट्रॉन। तो उसके दौरान जो है हीट एनर्जी एक्सोथर्मल रिएक्शन भी होती है। तो इसको आगे जो है बढ़ाने से पहले ओके थोड़ा सा जो मैं आपको हिस्टोरिकल background उसका ओवरव्यू देना चाहूँगा, किस तरह ये radioactivity फिनोमेना डिस्कवर हो गई और किस तरह ये डेवलप हो गई, ये टेक्निक डेवलप हुआ। सो एक्चुअली 1800 ये सभी आप जानते होंगे, सुना भी होगा कि 1896 that means at the end of nineteen century Henri Becquerel एक फ्रेंच साइंटिस्ट था, उसने ये देखा कि यूरेनियम और इसको पिच ब्लेंड कहते हैं, जो कि यूरेनियम की यूरेनियम ऑक्साइड या जो और है यूरेनियम की, की। तो उस यूरेनियम और में से ओके नेचुरली जो है कुछ रेडिएशन जो हैं वो उठती हैं या इस यूरेनियम ए और में ये कैपेबिलिटी है कि स्पॉन्टेनियसली ये जनरेट कुछ मिस्टीरियस फॉर्म ऑफ एनर्जी इसे जनरेट होती है जो कि फोटोग्राफिक प्लेट पर भी इफ़ेक्ट करती थी और जो रेडिएशन इमिट होती थी वो सॉलिड्स में भी पेनिट्रेट सॉलिड मटेरियल में भी पेनिट्रेट हो जाती है। उस टाइम उस हेनरी बेकरेल को ये पता नहीं था कि उसने क्या डिस्कवर किया है। तो उसने ये देखा ये रेडिएशन ये एक्सरेज की तरह ही है, लेकिन जो एक्सरेज है वो स्पॉन्टेनियसली ये रेडिएशन जो है ये स्पॉन्टेनियसली जनरेट होती है, लेकिन एक्सरे जो है वो स्पॉन्टेनियसली जनरेट नहीं होती है, वो आर्टिफिशियली भी जनरेट हो जाती है। तो ये देखा गया कि ये जो यूरेनियम है जिसकी और पीच ब्लेंड है ओके इसमें से कुछ मिस्टीरियस रेडिएशन एनर्जी रेडिएशन उठती हैं। लेटर ऑन फिर दो साल बाद 1898 में अगेन पियरी और क्यूरी और मैरी क्यूरी उन्होंने इसी पीच ब्लेंड से एक एलिमेंट जो है रेडियम जिसको कहते हैं वो एक्सट्रैक्ट किया और उन्होंने ये डिस्कवर किया कि इस रेडियम में से भी कुछ फिनोमिना जो है इमिशन जो है रेडिएशन जो है उठती हैं। तो उन्होंने ये radioactivity फिनोमिना फिर उसको डिस्कवर किया। सो लेटर ऑन रदरफोर्ड और उसकी टीम ने भी ये डिस्कवर किया कि जो हाई एनर्जी इमिनेट होती है okay this constituted of stream of particles high energy particles जिनका साइज़ भी डिफरेंट था मास भी डिफरेंट था और चार्ज भी डिफरेंट था और वो वेलोसिटी भी उनकी डिस्क्रीट वेलोसिटी थी। तो ये देखा गया कि तीन तरह के रेडिएशन अल्फ़ा बीटा रेडिएशन और एक्सरेज जो है वो जो रेडिएट हो जाती हैं। ओके, सो अल्फ़ा पार्टिकल्स जो हैं ये उन्होंने ये देखा कि ये पॉजिटिवली चार्जड पार्टिकल्स हैं और इनका मास जो है जो ये मैसिव है और इलेक्ट्रॉन से बड़े हैं, इनका साइज इलेक्ट्रॉन से बड़ा है। Okay, and these alpha particles, they discovered that they are the carriers of most of the energy, most of the radiated, radiated energy that's emanated as radioactivity. Okay, so 1903 में फिर ये देखा गया कि ये जो रेडियो एक्टिव डीके है, रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन है, ये जो है spontaneously, that means naturally, automatically ये नए एलिमेंट्स जो इससे बनते हैं। जब कोई सबस्टेंस जो है डिसइंटीग्रेट होता है तो नए एलिमेंट्स वहाँ पे प्रोड्यूस हो जाते हैं, ओके, रेडियो एक्टिव डीके की वजह से। ओके, जो नए सबस्टेंस या नए एलिमेंट्स जो बनते हैं उस दौरान जो है एनर्जी भी रिलीज़ हो जाती है। ओके, ये energy this contributed to the three types of radiation. Okay, this release of energy and forming of new elements, it was contributed to by three types of radiation जो मैंने आपको बताया। और 1904 में रदरफोर्ड और उसकी टीम ने जो यूरेनियम और थोरियम का जो डिके मैकेनिज्म है, किस तरह यूरेनियम और थोरियम डीके होता है, डिसइंटीग्रेट होता है, क्या चेन रिएक्शन इनमें क्या रिएक्शन होती हैं, तो किस तरह ये इनका डीके और डिसइंटीग्रेशन होता है, उन्होंने ये डिमॉन्स्ट्रेट किया। और कि रेडियम उन्होंने साथ साथ ये भी डिमॉन्स्ट्रेट किया, ये भी डिस्कवर किया कि रेडियम जो है वो बाई वो एक प्रोडक्ट है, डिसइंटीग्रेशन जब यूरेनियम होता है, okay, radium is actually the outcome of the disintegration of radioactive element uranium. तो रेडियम जो है वो खुद भी रेडियो एक्टिव है, वो फर्दर फिर डिसइंटीग्रेट हो जाता है। इसके साथ साथ रदरफोर्ड ने ये भी डिस्कवर किया, उन्होंने ये भी डिमॉन्स्ट्रेट किया, ये भी इस्टेब्लिश किया कि रेडियो एक्टिविटी फिनोमेना जो है, ये नेचुरल फिनोमेना है, ये टाइम के साथ साथ डीके हो जाती है। That means ये डिसकंटिन्यू हो जाती है। Discontinuity takes long time. Discontinuity कब होती है ये न्यूक्लियर रिएक्शन? जब डॉटर एलिमेंट जो एंड प्रोडक्ट होता है वो इस पेरेंट एलिमेंट से बन के ओके लास्ट में बनता है, कन्वर्ट या ट्रांसफॉर्म होके बनता है, और जो कि रेडियो एक्टिव नहीं होता है। That means this daughter product जो एंड प्रोडक्ट होता है वो स्टेबल प्रोडक्ट होता है, स्टेबल एलिमेंट होता है, उसमें फर्दर जो है डिसइंटीग्रेशन नहीं हो जाती है। सो लेटर ऑन इन्हीं टेक्निक्स या इन्हीं डिस्कवरीज के बेस पे ओके फिर रदरफोर्ड ने ही, क्योंकि इसका बड़ा रोल रहा है इस radioactivity डिस्कवरी में और radioactive डेटिंग में टेक्निक इस्टेब्लिश करने में, तो उन्होंने फिर ये डिस्कवर किया कि कुछ एलिमेंट्स जो हैं वो नेचुरली जो हैं स्पॉन्टेनियसली डिसइंटीग्रेट होती हैं। क्योंकि अगर हम एक एलिमेंट लेंगे ओके उसका कोई भी एटम अगर हम लेंगे ओके फॉर एग्जांपल यूरेनियम लेते हैं ओके तो इसमें जो एटम्स होंगे यूरेनियम एटम्स होंगे ओके या यूरेनियम जो न्यूक्लियस जो होगा इसमें यूरेनियम प्रोटॉन भी होता है और उसमें न्यूट्रॉन भी होता है और उसमें एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इलेक्ट्रॉन्स भी रिवॉल्व होते हैं ओके। सो ये रिकग्नाइज किया गया कि एक एटम के न्यूक्लियस में जो है it is characterized by number of neutrons and number of protons okay. Neutrons भी होते हैं प्रोटॉन्स भी होते हैं और इनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ एक एलिमेंट्री होगी और उसकी एफिनिटी जो होगी कंबाइन होने के लिए it will be governed by the configuration of this electra extra nuclear electrons. लेकिन element is more than often characterized by atomic number and mass number. So एक एटॉमिक नंबर और मास नंबर को हम जो है किसी भी एलिमेंट के एटम अगर हम लेंगे ओके उसको हम प्रोटॉन्स को हम जेड जो न्यूक्लियस में होते हैं ओके जेड से रिप्रेजेंट करते हैं और जो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं और इलेक्ट्रॉन्स जो है चार्ज में नेगेटिव होता है और मासलेस पार्टिकल्स होते हैं ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल मास इसका होता है ओके। सो जो एक एलिमेंट होगा जब हम इसको रिप्रेजेंट सिंबॉलिकली करते हैं ओके तो उसका जो एटॉमिक नंबर होगा वही नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी होगा वही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी उसमें होंगे और जो उसका मास नंबर होगा okay so that mass number okay it will be equal to number of that means mass number को हम अगर हम ए से रिप्रेजेंट करेंगे it will mass number will be equal to number of protons plus number of neutrons. Okay if number of neutrons represent by n okay protons by z so mass number जो किसी भी एलिमेंट का होता है किसी भी एलिमेंट के एटम का होता है वो होता है बराबर प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन जो उसमें होंगे न्यूक्लियस में होंगे उसके बराबर होगा। So atoms of an element okay that specifically define the number of neutrons and protons they are referred as nuclides. For example carbon को हम लेंगे या यूरेनियम हमने यहाँ लिया uranium 238, uranium 235, these will be nuclides of uranium. Okay, इसको हम न्यूक्लाइड्स भी कहते हैं जो कि स्पेसिफाई करते हैं। ओके, जो एटम स्पेसिफिकली डिफाइन करते हैं न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स को, उनको हम न्यूक्लाइड्स कहते हैं, उस एलिमेंट का न्यूक्लाइड कहते हैं। Simply a particular isotope of a particular element is called nuclide. इस तरह भी हम कह सकते हैं। एक पर्टिकुलर आइसोटोप अगर हम लेंगे एक पर्टिकुलर एलिमेंट का, उसको हम जो है न्यूक्लाइड भी कहते हैं। जैसे यूरेनियम के ये दो आइसोटोप्स हैं। Okay, these are species of uranium, okay, atoms of uranium, okay, so इनको हम न्यूक्लाइड भी कह सकते हैं। और जैसे अगर हम यूरेनियम 235 लेंगे तो that will be nuclide also, that will be isotope also, ये भी हम कह सकते हैं। इसी तरह carbon, carbon 12, carbon 13, carbon 14, these are also isotopes as well as इनको हम पर्टिकुलर कोई एक लेंगे 12, 13 या 14, उसको हम न्यूक्लाइड भी कह सकते हैं। These are also referred as nuclides, okay, of the element carbon. So इस न्यूक्लाइड की जो स्टेबिलिटी होगी, okay, that will depend on what? That will depend on the neutron proton ratio. यहाँ पर जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का रेशियो है, फॉर एग्जांपल यूरेनियम कम लेंगे या कार्बन को लेंगे हम, ओके, सो जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रेशियो न्यूक्लियस में होगा, स्टेबिलिटी उस पर डिपेंड करेगी। Stability of nucleus it depends upon the number of ratio of neutrons and protons. ये आप याद रखना, ओके, क्योंकि ये आगे आपको ज़रूरत आएगा। So ratio of neutron and proton, this ratio plays important role in radioactivity, in stability of nucleus. Okay, जब ये रेशियो न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स का एक के बराबर हो, that means जितने न्यूट्रॉन्स उसमें हैं प्रोटॉन्स भी उसमें हैं, डेफिनेटली रेशियो 1 आएगा। From 1 to 1.5, okay, जब ये न्यूट्रॉन प्रोटॉन रेशियो एक से एक अशरिया पाँच तक, 1 टू 1.5 और 1 और 1.5, ओके, उस न्यू वो ऐसे न्यूक्लाइड्स जो हैं, आइसोटोप्स हैं जो स्टेबल होते हैं, ऐसे न्यूक्लाइड्स जो हैं स्टेबल होते हैं। ओके, जो ही रेशो एक अशरिया पाँच से और 1.5 से ग्रेटर होगा, that means जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रेशो अगर 1.5 से ज़्यादा है, that mean neutron ज़्यादा होंगे प्रोटॉन थोड़ा कम होंगे, तो वो अनस्टेबल, वो न्यूक्लियस जो है वो अनस्टेबल हो जाता है, वो स्टेबल नहीं होता है। तो क्योंकि वो अनस्टेबल नहीं होता इसलिए उसमें फिर जो है डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट हो जाती है, कि नेचुरल सिस्टम में ये एक टेंडेंसी होती है, वो that tends to stabilize itself, equilibrium में आना चाहता है। So when this ratio of neutron and proton, if it is close to 1 और 1.5, थोड़ा सा एक वन से ज़्यादा होगा तो कोई असर नहीं पड़ता है, ओके। लेकिन 1.5 से ज़्यादा जो ही रेशो बढ़ता है तो वो अनस्टेबल बन, वो न्यूक्लाइड जो है वो अनस्टेबल बन जाता है, उस न्यूक्लियर इंस्टेबिलिटी उसमें डेवलप हो जाती है। सो that it is, हम ये कह सकते हैं, जैसे यही पर आप लीजिए कार्बन को हम लेते हैं carbon 12, carbon 13, carbon 14, okay. Number of proton same, atomic number same, number of new electron भी सेम है, लेकिन जहाँ पर अगर हम न्यूट्रॉन देखेंगे, ओके, न्यूट्रॉन वो किसके बराबर होगा, क्योंकि हम हमारा ये फार्मूला पता है कि mass number is equal to number of neutrons plus protons, okay. यहाँ पर हमें अब मास नंबर पता है वो 12 है, ओके, न्यूट्रॉन हमें पता नहीं है, ओके, प्रोटॉन हमें पता है that is equal to 6, okay, so that means N will be equal to 6। यहाँ पर जो है इसी तरह 13 minus 6 7, 14 minus 7 8, okay. So that means जो मास नंबर है ये मास नंबर चेंज होता है, वेरी होता है। So that means number of neutrons vary in nucleus, जो वेरिएबल है, प्रोटॉन्स चेंज नहीं होते, प्रोटॉन वेरी नहीं करते हैं, okay. It is only number of neutron which vary in the nuclide, number of proton remains constant. So N is variable, हम ये कह सकते हैं न्यूट्रॉन वेरिएबल है और जेड कांस्टेंट रहता है। मिसाल के तौर पर हम यहाँ पे <clears throat> लेंगे फॉर एग्ज़ाम्पल, यहाँ पर हम देखते हैं, ओके, कोई एलिमेंट जिसका कोई न्यूक्लाइड जिसको हम एक्स से रिप्रेजेंट करेंगे, प्रोटॉन्स, मास नंबर, ओके, इसका सिंबल होगा। सो एन इसका वेरी करेगा और उसको हम सुपर स्क्रिप्ट में जो है लिखते हैं, सब स्क्रिप्ट में हम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स लिखते हैं, ओके। तो ऐसे न्यूक्लाइड्स एलिमेंट के ऐसे न्यूक्लाइड्स जिनमें इक्वल वैल्यूज़ हो प्रोटॉन्स के, लेकिन ओके डिफरेंट वैल्यू होगा मास नंबर का, उनको हम आइसोटोप्स कहते हैं। जैसे आप कार्बन के लेंगे 12, 13, 14, ओके, यहाँ पर हम देखेंगे Z is equal, these are all nuclides, okay. So nuclides of an element carbon, they have equal Z atomic number or number of protons rather, but this A varies, this mass number varies. So इनको हम isotopes कहते हैं। So isotopes are nuclides of an element in which number of protons or atomic number remains the same, but the mass number varies, mass number is different, that means number of neutrons varies, okay, it is not constant. So इनको हम आइसोटोप्स कहते हैं। सो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन ऐसे न्यूक्लियस में जो है स्टेबिलिटी देते हैं। ओके, अगर मार्जिनल एक्सेस हो तो उस पर कोई असर नहीं पड़ता, लेकिन जब 1.5 से ज़्यादा हो तो अनस्टेबल बन जाता है। तो यही अनस्टेबल एलिमेंट्स जो हैं फिर जो है डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं, ये डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं और इनमें जो है न्यूक्लियर रिएक्शन हो जाती है, जिसके दौरान फिर रेडिएशन भी इमिट हो जाती है। और जो रेडिएशन इमिट होती है, okay, that is in the form of alpha emission, beta emission, okay, and या इलेक्ट्रॉन कैप्चर होता है। ओके, ये किस तरह होता है, ये इलेक्ट्रॉन कैप्चर जब होगा या अल्फा एमिशन होगा फिर क्या होता है, किस तरह इंक्रीज डिक्रीज होता है, वो हम नेक्स्ट क्लिप में देखेंगे। Bye then.